देश में बढ़ती महंगाई और बेरोजगारी के चलते सरकार आए दिन विपक्ष के निशाने में रहती है और अब केंद्र सरकार के नए कृषि कानूनों को लेकर अन्नदाता करीब दो महीने से प्रदर्शन कर रहे हैं, लेकिन सरकार उनकी कोई सुध नहीं ले रही है। तो अब अन्नदाताओं ने सरकार का ध्यान अपनी ओर केंद्रित करने के लिए नया पैतरा सोचा है। क्या है अन्नदाताओं का नया पैतरा, इस रिपोर्ट में देखिए।
देश में बढ़ती महंगाई, बेरोजगारी और गिरती अर्थव्यवस्था को लेकर सरकार हमेशा विपक्ष के निशाने पर रहती है और इस बार केंद्र सरकार के नए कृषि कानून को लेकर विपक्ष के साथ साथ देश के अन्नदाताओं ने भी सरकार को आड़े हाथों ले लिया है। करीब दो महीनों से अन्नदाता नए कृषि कानून को लेकर प्रदर्शन कर रहे हैं, जिसकी सरकार अब तक कोई सुध नहीं ले रही है। लेकिन अब अखिल भारतीय किसान संघर्ष समन्वय समिति, राष्ट्रीय किसान महासंघ और Bhartiya Kisan Sangh के कई धड़ों ने तीन नए कृषि कानून को वापस लेने के लिए सरकार पर दबाव बनाने के उद्देश्य से संयुक्त मोर्चा बनाया है, जिसके चलते छब्बीस नवंबर को देश की राजधानी को जोड़ने वाले पांच रास्तों से होते हुए अन्नदाता दिल्ली चलो मार्च के तहत दिल्ली पहुंचेंगे। अन्नदाताओं ने यह भी कहा कि यदि उन्हें राजधानी में नहीं घुसने दिया जाता है तो दिल्ली जाने वाली सड़कों को जाम कर दिया जाएगा। आपको बता दें कि इस मोर्चे के संबंध में गुरुवार को बैठक की गई, जिसमें करीब पाँच सौ से ज्यादा अन्नदाताओं के संगठनों का समर्थन मिला है। साथ ही मोर्चे के कामकाज में समन्वय बनाए रखने के लिए सात सदस्यीय समिति का भी गठन किया गया। आपको बता दें कि तेलंगाना, छत्तीसगढ़ और आंध्र प्रदेश के भी अन्नदाता प्रदर्शन में शामिल होंगे, जिनमें पंजाब, हरियाणा, राजस्थान, उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश के अन्नदाताओं की सक्रिय भूमिका रहेगी। db live ki report.